dengue जैसी खतरनाक बीमारियाँ फैलाने वाले मच्छरों का खात्मा करने के लिए वैज्ञानिकों ने नई तकनीक निकाली है ताकि भविष्य में इस जानलेवा बीमारी से निजात पाई जा सके। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि dengue, जीका, मलेरिया फैलाने वाले मच्छरों का खात्मा करने के लिए ये स्वदेशी तकनीक भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान केंद्र ने खोजी है। dengue, मलेरिया, जीका और जापानी एनसेफलाइटिस जैसी मच्छर जनित बीमारियों को रोकने के लिए नई दिल्ली स्थित भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान केंद्र ने नई स्वदेशी तकनीक को खोजा है। इसकी मदद से हर साल लाखों लोगों को अपनी चपेट में लेने वाली मच्छर जनित बीमारियों की रोकथाम में मदद मिलेगी। आईसीएमआर के मुताबिक इस खोज से मच्छर जनित बीमारियों के खिलाफ भारत की लड़ाई को मजबूती मिलेगी। हालाँकि फिलहाल तकनीक को देश की बड़ी आबादी में उपलब्ध करवाने के लिए उसने निजी कंपनियों से प्रस्ताव मांगा है। प्रस्ताव में कहा गया है कि dengue, मलेरिया, जीका, चिकनगुनिया जैसी बीमारियों को रोकने के लिए बेसिलस थुरिंगिएंसिस इजराइलेंसिस का उत्पादन करने के लिए एक तकनीक विकसित की गई है, जो बैक्टीरिया का एक प्रकार है। ये अन्य जानवरों को नुकसान पहुंचाए बिना मच्छर और ब्लैक फ्लाई लार्वा को मारता है। आईसीएमआर का कहना है कि ये तकनीक अन्य जानवरों और पर्यावरण के लिए सुरक्षित है। आईसीएमआर के वेक्टर कंट्रोल रिसर्च सेंटर के निदेशक डॉक्टर अश्वनी कुमार की निगरानी में ये खोज पूरी हुई है। इस तकनीक को केंद्रीय कीटनाशक बोर्ड ने इंडियन स्टैंडर्ड स्ट्रेन के रूप में नामित किया है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार हर साल मच्छर जनित बीमारियों की वजह से करीब सात लाख से अधिक मौतें दुनिया भर में होती हैं, जिनमें सबसे अधिक संख्या भारत में है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार देश में हर साल मच्छर जनित बीमारियों की वजह से पाँच हजार से अधिक लोगों की मौतें हो रही है, जबकि लाखों लोग इनकी चपेट में आकर बीमार होते हैं। आईसीएमआर ने प्रस्ताव में कहा है कि जिन कंपनियों के साथ तकनीक को हस्तांतरित किया जाएगा, उन्हें बिक्री का पाँच फीसदी आईसीएमआर के साथ साझा करना होगा। इसी तरह का समझौता आईसीएमआर ने हैदराबाद स्थित भारत बायोटेक कंपनी के साथ किया था, जब कोवैक्सीन की खोज करने के बाद उन्होंने तकनीक को हस्तांतरित किया था।